जय हिंद, नमस्कार साथियों, physical education Fiza के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम राजेश कुमार है। साथियों, आज हम लोग कुल महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जो क्वेश्चन हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। आगामी जो भी फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड एग्जाम्स होने वाले हैं उसमें इस मॉडल पेपर से श्योर आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो साथियों शुरू करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। निम्न में से कौन से भोज्य पदार्थ में संतुलित आहार के सभी पोषक तत्व प्राप्त होते हैं? वो कौन सा ऐसा संतुलित आहार होता है जिसमें सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer, मछली, fish is a right answer होगा, जिसमें सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वास्थ्य से संबंधित अवधारणाओं में सबसे पहली अवधारणा कौन सी है? हेल्थ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हेल्थ से रिलेटेड जो अवधारणाएं हैं उसमें सबसे पहली अवधारणा कौन सी होती है? तो ये जो होती है रिलीजियस, रिलीजियस होती है, इसका राइट आंसर होगा डियर फ्रेंड्स। निम्न में से वृद्धावस्था में आंखों में कौन सा रोग होने की संभावना बनी रहती है? जब मनुष्य इंसान ओल्ड एज में हो जाता है तो उसमें कौन सी ऐसी समस्या होती है जो आंखों में उत्पन्न होती है, प्रभावित होती है, होने की ज़्यादा संभावना रहती है? तो ये मोतियाबिंद जो होता है ये सबसे ज़्यादा संभावना होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके द्वारा शरीर की वसा का प्रतिशत मापा जाता है? किसके थ्रू, वो कौन सा ऐसा इक्विपमेंट होता है जिसमें शरीर की वसा का प्रतिशत मापा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा स्किन फोल्ड कैलिपर के द्वारा हम शरीर की वसा का मेजरमेंट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में लंबी हड्डियां किस प्रकार का कार्य करती हैं? हमारे इंसान के शरीर में, मानव के शरीर में, हमारे शरीर में लंबी अस्थियां जो होती हैं वो किसका कार्य करती हैं? तो ये लीवर का कार्य करती हैं लंबी अस्थियां हमारे शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मांसपेशी संकुचन के दौरान मांसपेशी, मांसपेशी परिणाम में कोई अंतर न आए तो संकुचन क्या कहलाता है? मांसपेशी संकुचन के दौरान मांसपेशियों के परिणाम में कोई अंतर, डिफरेंस नहीं आता है तो इस प्रकार के संकुचन को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है आइसोमेट्रिक संकुचन कहा जाता है। आइसोमेट्रिक का एग्जाम्पल होता है जैसे दीवार को धक्का देना। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार किस ओलंपिक में खेल गांव बनाए गए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ने पूछा गया है एग्जाम में, फर्स्ट टाइम ओलंपिक खेल में पहली बार खेल गांव कहाँ बनाए गए थे? तो ये बनाए गए थे 1932 लॉस एंजल्स में बनाए गए थे खेल गांव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर राइट डाउन करिए आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, हृदय दर और स्ट्रोक वॉल्यूम के अभ्यास के दौरान बढ़ जाने से निम्न में से क्या परिणाम होंगे? जब हमारा हार्ट रेट है और स्ट्रोक वॉल्यूम की बात हो रही है तो अभ्यास के दौरान जब हम प्रैक्टिस करते हैं तो उसमें जो बढ़ जाता है स्ट्रोक वॉल्यूम, तो उसमें से क्या परिणाम होंगे? तो उसमें जो परिणाम होते हैं कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा, इसका राइट आंसर होगा डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? चार ऑप्शन दिए गए हमारे सामने। ऊर्जा का स्रोत सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है तो blood glucose, muscles glycogen, triglyceride and ATP तथा सीपी। तो इसका जो राइट आंसर होगा ATP and CP is a right answer होगा dear friends. Next sorry triglyceride is a right answer. Next question, Mohan एक मिनट में आराम की अवस्था में पाँच लीटर ऑक्सीजन ग्रहित करता है। मोहन क्या करता है? एक मिनट में आराम रेस्ट की अवस्था में पाँच लीटर ऑक्सीजन क्या करता है? इंटेक करता है, ग्रहित करता है। तथा मोहन की अभ्यास के पश्चात क्षतिपूर्ति काल में आठ लीटर ऑक्सीजन ग्रहित करता है। किसके पश्चात? अभ्यास के पश्चात आठ लीटर करता है। तो ये अतिरिक्त तीन लीटर ऑक्सीजन क्या कहलाएगा? जो अतिरिक्त तीन लीटर ऑक्सीजन होगा वो क्या कहलाएगा? तो उसे कहा जाता है ऑक्सीजन डेप्थ कहा जाता है। ऑक्सीजन ऋण is a right answer. Okay friends, next question, निम्न में से एक मुक्केबाज को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हमारे सामने। एक जो मुक्केबाज होता है उसे क्या कहा जाता है? तो इसे पुगलिस्ट कहा जाता है। इसका राइट आंसर होगा। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है, जरूर राइट डाउन करें आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से एंकर रनर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एंकर रनर किसे कहा जाता है? तो ये जो एंकर रनर कहा जाता है, जो रिले टीम के जो आखिरी धावक जो होता है उसे क्या कहा जाता है? एंकर रनर कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शैली द्वारा एक तैराक तेज तैराकी कर सकता है? तैराकी की कितनी कुल स्टाइल होती है? चार स्टाइल होती है। तो इसमें से पूछा जा रहा है सबसे तेज जो तैराक है, एक तैराक है जो सबसे तेज तैराकी किस स्टाइल से कर सकता है? तो स्वाभाविक सी बात है, जब कोई फ्री होगा तभी तो बेस्ट तैराकी अपना परफॉर्मेंस दे सकता है। चाहे आप हो हम हो, जब फ्री होके काम करते हैं तो बेटर काम करते हैं। तो फ्री स्टाइल इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाटलेक से क्या विकसित किया जाता है? जो फाटलेक टेक्निक है, विधि है, उससे क्या विकसित किया जाता है? इसे सहनशीलता विकसित किया जाता है फाटलेक ट्रेनिंग से। अच्छा, इसको और किस नाम से जानते हैं फाटलेक ट्रेनिंग को? तो इसको स्पीड प्ले के नाम से जाना जाता है। इसकी खोज किसने की थी? गोस्टा होमलर ने की थी। गोस्टा होमलर ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर राइट डाउन करिए आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, वसा के पाचन में कौन सा एंजाइम कार्य करता है? जो फैट होती है उसमें कौन सा एंजाइम कार्य करता है? तो लाइपेज एंजाइम ये कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक छोटे बच्चे के भोजन में किस पोषक तत्व की मात्रा सामान्य से अधिक दी जाएगी? एक जो छोटा बच्चा है उसके भोजन में खाने में कौन सा ऐसा पोषक पोषक तत्व होगा जिसकी मात्रा क्वांटिटी सामान्य नॉर्मल से अधिक दी जानी चाहिए? तो जो दी जानी चाहिए ये उसकी मात्रा होनी चाहिए प्रोटीन, इसका ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला आईएसआई मार्क किस पर लगाया गया? फर्स्ट टाइम जो आईएसआई मार्क है ये किस पे लगाया गया था? तो ये लगाया गया था तिरंगे पर लगाया था, लगाया गया था। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में भारत में निम्न में से हैदराबाद में क्या स्थित है? तो हैदराबाद में क्या स्थित है? तो एन आई एन स्थित है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1918 में हुई थी, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोपिंग की जांच के लिए शरीर के निम्न में से किस पदार्थों, किन पदार्थों का परीक्षण किया जाता है? डोपिंग की जांच के लिए शरीर के निम्न में से किन पदार्थों का जांच किया जाता है, परीक्षण किया जाता है? तो ये मूत्र का किया जाता है, इसका ये राइट आंसर होगा। और खून का भी होता है, मूत्र का ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैस क्रोमेटोग्राफी तथा मांस मांस स्पेक्ट्रोमेट्री नामक तकनीकों का प्रयोग निम्न में से किसकी जांच के लिए किया जाता है? जो गैस क्रोमेटोग्राफी तथा मांस स्पेक्ट्रोमेट्री है, इसकी जो टेक्निक है वो किसकी जांच के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है डोपिंग की जांच के लिए ये यूज किया जाता है, गैस क्रोमेटोग्राफी और मांस स्पेक्ट्रोमेट्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा उपकरण शारीरिक शिक्षा की फिजियोलॉजी लैब में नहीं आता? वह कौन सा ऐसा उपकरण होता है जो फिजिकल एजुकेशन की फिजियोलॉजी जो लैब होती है उसमें नहीं आता है, पूछा जा रहा है। तो जो स्टेडियोमीटर है ये नहीं आता। स्टेडियोमीटर से क्या मेजर किया जाता है? हाइट मेजर किया जाता है, जबकि strengthoscope, sphygmomanometer and lactic acid analyser ये सब आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ओलंपिक में किस राष्ट्र अध्यक्ष ने और किस खिलाड़ी को गले में पदक पहनाने से मना किया?
कर दिया था? तो वह कौन सा ऐसा ओलंपिक ओलंपिक था जिसमें वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष ने और किस खिलाड़ी को गले में पदक पहनाने से मना कर दिया था? तो 1936 जो बर्लिन ओलंपिक था, इसमें हिटलर ने जैसी ओवेंस नामक प्लेयर को गले में पदक पहनाने से मना कर दिया था। इसका राइट आंसर होगा। Next question dear friends, Asian खेलों को कौन सी संस्था संचालित करती है? जो एशियन गेम्स होते हैं उसमें कौन सी संस्था संचालित करती है? तो जो ओसीए होती है, ओलंपिक कमेटी ऑफ एशिया, ये संचालित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा पदार्थ होता है जिसमें सभी विटामिन व मिनरल्स पाए जाते हैं? रिपीटेड क्वेश्चन है, मछली इज ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे शरीर में दूध को पचाने में कौन सा एंजाइम कार्य करता है? जो जो दूध होता है उसको पचाने में कौन सा एंजाइम कार्य करता है? तो रेनिन ये पचाने का कार्य करता है। साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएँ, जिससे आने वाली जो भी फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, साथियों, अगर आप हमारे Telegram channel से जुड़ना चाहते हैं तो Telegram channel से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आपको book, federation rule book, physical education से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सब फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। डियर फ्रेंड्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां जाकर के डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। Dear friends, next question, KD Jadhav ने किस ओलंपिक तथा किस देश में भारत के लिए एकल स्पर्धा में पहला पदक अर्जित किया? भारत के जो केडी जाधव ने, वह कौन सा ऐसा ओलंपिक था और किस देश में भारत के लिए एकल स्पर्धा में पदक जीता था? तो 1952 हेलसिंकी ओलंपिक में इन्होंने कुश्ती में ओलंपिक पदक अर्जित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक टेस्ट क्रिकेट मैच के एक ओवर में कितनी बाउंसर अनुमति है? एक जो टेस्ट क्रिकेट का मैच होता है उसमें एक ओवर में कितने बाउंसर फेंक सकते हैं? तो मैक्सिमम टू बाउंसर हम फेंक सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिया नामक शहर किस देश में स्थित है? जो ओलंपिया नामक शहर है वो किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है ग्रीस में। इसका ये राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी सभी क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जरूर राइट डाउन करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेट शॉट का संबंध निम्न में से किससे है, किस खेल से है? जो सेट शॉट की बात हो रही है तो ये किस खेल से संबंधित होता है? तो ये बास्केटबॉल से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं के लिए भाले का भार कितना होता है? जो महिलाओं का जो भाले का भार कितना होता है, जेवलिन थ्रो की बात हो रही है, तो महिलाओं का जो भार होता है 600 ग्राम होता है और पुरुषों का जो भार होता है वो 800 ग्राम होता है। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपेंडिक्स नामक शारीरिक अंग मानव शरीर के लिए आदिकाल में क्या कार्य करता था? जो अपेंडिक्स नामक शारीरिक अंग है मानव शरीर के लिए आदिकाल में क्या कार्य करता था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। भोजन को पचाने में मदद करता था, कच्चे भोजन को पचाने में मदद, पाचन रसों के स्राव में मदद, पाचन के दौरान तापमान बनाए रखता है। तो ये कच्चे जो भोजन होते हैं उनको पचाने में क्या करता है? मदद करता है अपेंडिक्स नामक अंग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा रक्त अशुद्ध डिहाइड्रोजिनेटेड कहाँ पर होता है? तो ये जो हमारा ब्लड है तो ये होता है मांसपेशियों में। ओके, इसका राइट आंसर। जबकि शुद्ध कहाँ होता है? वृक्क में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से गोनियोमीटर क्या मेजर करता है? तो जो गोनियोमीटर होता है ये लचीलापन फ्लेक्सिबिलिटी को मेजर करता है। इसका राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है एग्जाम में। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? जो रोवर्स कप होता है ये संबंधित होता है फुटबॉल से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पाए जाने वाले दिए सॉरी भारत में यहाँ पे दिए चाहिए दिए जाने वाले खिलाड़ियों को दिया जाने वाला सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? भारत में जो खिलाड़ियों को अवार्ड दिया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है, तो सबसे सर्वोच्च अवार्ड कौन सा होता है? तो जो खिलाड़ियों के लिए दिया जाता है ये सबसे सर्वोच्च अवार्ड होता है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड होता है, जिसको अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाता है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब से हुई है? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से हुई है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। और द्रोणाचार्य पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ पचासी से दिया जा रहा है। भारत रत्न दिया जा रहा है दो जनवरी 1954 से ये पुरस्कार दिया जा रहा है। और अर्जुन पुरस्कार कब से दिया जाता है? 1961 से प्रदान किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन डियर फ्रेंड्स, साथियों अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे भोजन में खाए गए आयरन द्वारा क्या उत्पादित होता है? जब भी हम कोई भोजन खाते हैं तो उसमें आयरन आयरन द्वारा क्या उत्पादित होता है? तो ये हीमोग्लोबिन उत्पादित होता है, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विल्मा रुडोल्फ नामक महिला खिलाड़ी के चर्चित होने का संभव किस ओलंपिक से है तथा उसका संबंध किस देश से? विल्मा रुडोल्फ के बारे में आप सभी लोगों को पढ़ना चाहिए हिस्ट्री। आप यूट्यूब से सर्च करके, गूगल से सर्च करके जरूर इनके बारे में जानिए। बहुत ही प्रेरक कहानी है इनके विल्मा रुडोल्फ की। तो ये हैं 1960 रोम ओलंपिक से हैं और अमेरिका से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या एक लीवर का कार्य नहीं करता है? जो लीवर होता है वो कौन सा कार्य नहीं करता है? तो जो हॉकी की गेंद होती है ये कोई कार्य नहीं करता है, जबकि क्रिकेट का बैट, स्क्रू, पेच, पुली जो गोल घूमती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का option D is a right answer होगा। लीवर क्या क्या कार्य करता है? क्रिकेट के बैट का ये भी लीवर काम करता है, स्क्रू, पेच और पुली जो गोल घूमती है ये तीनों कार्य करते हैं। नहीं पूछा जा रहा है, option D is a right answer. Next question, प्रथम श्रेणी लीवर को क्या कहा जाता है? जो फर्स्ट टाइप का लीवर होता है उसको क्या कहा जाता है? तो इसे संतुलन का लीवर कहा जाता है। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गति के नियम बनाने वाले सर आइजैक न्यूटन निम्न में से क्या थे? जो गति का नियम जो प्रतिपादित किया था तो आइजैक न्यूटन वो क्या थे? तो ये थे ब्रिटेन के भौतिक शास्त्री थे आइजैक न्यूटन। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शारीरिक क्रिया द्वितीय श्रेणी लीवर का उदाहरण है? वो कौन सी शारीरिक क्रिया है जो सेकेंड टाइप लीवर का उदाहरण है? तो जबड़ों को खोलना ये सेकेंड टाइप लीवर का एग्जाम्पल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण का संबंध जैव यांत्रिकी में किससे है? जो गुरुत्वाकर्षण की बात हो रही है जैव यांत्रिकी में किससे उसका संबंध होता है? तो ये संतुलन से ये संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर वस्तु हवा में हो तो निम्न में से क्या बदलाव के लिए असंभव है? अगर कोई वस्तु जब क्या हो हवा में है तो उसमें क्या बदलाव असंभव है? तो वस्तु के भार में बदलाव में असंभव है, बाकी उसकी स्थिति, वस्तु की गति में, वस्तु के आकार में, वस्तु की स्थिति में, इसमें संभव है, वस्तु बल्कि उसके भार में कोई संभव नहीं है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option A is right answer. Next question, plantar flexion नामक गति सिर्फ शरीर के किस अंग से संबंधित है? जो प्लांटर नामक फ्लेक्शन है नामक गति सिर्फ शरीर के किस अंग से संबंधित होती है? तो ये संबंधित होती है टखने से। ओके, इसका ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारी कोहनी निम्न में से कौन सी गति नहीं करती है? हमारी जो एल्बो होती है वो कौन सी गति नहीं करती है? तो घूर्णन उसमें कोई गति नहीं होती, बाकी फ्लेक्शन, एक्सटेंशन एंड प्रोनेशन ये सभी ये सभी गतियां कोहनी में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथ की उंगलियों को शरीर के मध्य रेखा की ओर मोड़ना क्या कहलाएगा? जो हमारी हाथ की उंगलियां हैं वो शरीर के मध्य रेखा की ओर मोड़ना, अंदर की तरफ मोड़ना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है इन्वर्सन कहलाता है। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चल संधि के पास जहां साइनोवियल नामक तरल पदार्थ पाया जाता है उस कैप्सूल को क्या कहते हैं? जो चल संधि होती है जहाँ पे क्या साइनोवियल नामक फ्लूइड होता है, जो तरल पदार्थ होता पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे फाइबरस कैप्सूल कहा जाता है। इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डियर फ्रेंड्स, दाएं हाथ के ऑफ स्पिनर की गेंद अंदर लेग स्टंप पर न जाकर बाहर ऑफ स्टंप पर जाए तो उसे क्या कहा जाता है? एक दाएं हाथ का जो गेंदबाज है स्पिनर की गेंद अंदर लेग स्टंप पर न जाकर के कहाँ पे जा रही है? वो बाहर की तरफ जा रही है, ऑफ स्टंप पे जा रही है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो इसको हम लोग कहते हैं चाइना मैन कहते हैं। इसका ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन एनारोबिक ग्लाइकोलाइसिस के प्रथम चरण में ऊर्जा कोशिका में कहाँ बनती है? जो एनारोबिक होता है ग्लाइकोलाइसिस के प्रथम चरण में ऊर्जा कोशिका में कहाँ पर ये बनती है? तो ये बनती है सार्कोप्लाज्म में ये बनती है। इसका ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन यूनान से संबंधित है? वो चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्या यूनान से संबंधित नहीं है? तो पेलेस्ट्रा ये भी यूनान से संबंधित है, टाइगेट पर्वत ये भी संबंधित है यूनान से, और पिंडार ये भी, और जो एक कोलेजियम है ये यूनान से संबंधित नहीं। कोलेजियम कहाँ पे है? ये इटली रोम में स्थित है। ओके, इसका राइट आंसर होगा। तो साथियों आप सभी लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए ये भी जरूर बताएं डियर फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हम लोग जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, love you all my dear friends.